Namaskar Dosto, तो हम शुरू करने जा रहे हैं एक सीरीज ऑफ वीडियो जिसमें हम सीखेंगे Web Development के बारे में। तो सबसे पहले हम start karenge fundamentals of web development से। तो मैंने कुछ पॉइंट नोट डाउन कर लिए, तो उसी फ्लो में हम चलेंगे, ठीक है। तो जैसे कि भाई साहब कह रहे हैं कि fundamentals are very important, और मैं भी एग्री करता हूँ। तो फंडामेंटल से ही हम start karenge ताकि आपको Web Development सीखने में मज़ा आए। डायरेक्टली आप कोड वगैरह सीखोगे, HTML CSS से start करोगे तो आपको उतना मज़ा नहीं आएगा। जब आपको बेसिक चीज़ें पता होगी तो आपको मतलब और मज़ा आएगा और सीखने में भी ज़्यादा इंटरेस्ट डेवलप होगा, इंस्पिरेशन मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम start कर रहे होंगे what is web. हम बात कर रहे हैं Web Development की, तो हमें पता होना ही चाहिए वेब क्या होता है। कोई मकड़ी का वेब नहीं होता, कॉन्सेप्ट तो मतलब उसी से इंस्पायर हुआ है। तो इंटरनेट में भी एक वेब का कॉन्सेप्ट होता है, तो वेब क्या होता है वो हम समझेंगे सबसे पहले। फिर वेबसाइट, वेबसाइट आपने सुना ही होगा कि जैसे हम, जैसे यूट्यूब पे आप ये भी ये वीडियो देख रहे हो तो यूट्यूब एक वेबसाइट है, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट वेबसाइट्स है। तो वेबसाइट क्या होती है और कैसे काम करती है ये भी इस, इसके बारे में थोड़ी बेसिक क्लैरिटी हम लेंगे। उसके बाद बात करेंगे वेब पेजेस की। Website consist of web pages, तो web page क्या होता है इसके बारे में भी समझेंगे। उसमें टाइप आते हैं स्टैटिक और डायनामिक वेब पेज क्या होता है, तो उसके बारे में भी हम समझेंगे। उसके बाद समझेंगे एच टी टी पी और एच टी टी पी एस, ये प्रोटोकॉल है, डेटा ट्रांसफर प्रोटोकॉल, तो उसके बारे में समझेंगे। उसके बाद client server आर्किटेक्चर के बारे में समझेंगे। एक ऑलरेडी वीडियो मैंने डाला हुआ है, उसको आप वॉच कर सकते हो, और इसमें भी हम एक नए तरीके से समझने, समझने का ट्राई करेंगे। उसके बाद समझ रहे होंगे हम रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स साइकिल क्या होता है। जैसे client server को रिक्वेस्ट भेजता है, server रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करता है और रिस्पॉन्स देता है client को, तो उसके बारे में समझेंगे। फिर हम आ, बोलते तो है front end, back end and full stack development, but हमें ज़्यादा चीज़ें क्लियर नहीं होती है। तो इसमें हम बहुत ही आसान तरीके से आपको मैं समझाने का ट्राई करूंगा कि फ्रंट एंड क्या है, बैक एंड क्या है, और front end plus back end मतलब फुल स्टैक, ठीक है। तो इसके बारे में हम ज़्यादा क्लियरिटी लेंगे। उसके बाद देखेंगे आईपी एड्रेस क्या होता है, that is internet protocol, ठीक है। उसके बाद domain name system, URL that is uniform resource locator, database के बारे में जानेंगे। डेटाबेस के बारे में आपको बेसिक आइडिया होगा ही, बट फिर भी हम थोड़ा सा क्लैरिटी लेंगे उस पर। उसके बाद हम डिस्कस कर रहे होंगे रोल ऑफ इंटरनेट के बारे में, ठीक है। Role of internet in web development. उस client and server architecture के वीडियो में भी मैंने शॉर्ट में डिस्कस किया हुआ है कि इंटरनेट क्या है और कैसे मतलब दुनिया भर में केबल्स बिछाए रहते हैं, उसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे आने वाली वीडियो में, बट आपको अभी जानना है तो आप उस वीडियो को थोड़ा सा वॉच कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद हम देखेंगे डब्ल्यू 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 के बारे में, that is world wide web consortium, और जिस पर्सन ने इसको बनाया उनके बारे में भी थोड़ा जानेंगे हम, that is Tim Berners Lee. Tim Berners Lee एक बहुत ही इंस्पिरेशनल पर्सन है।
अगर आप उनके बारे में पढ़ेंगे, उनका बैकग्राउंड पढ़ेंगे और जो उन्होंने काम किए हैं web development में मतलब, तो आपको बहुत ही इंस्पिरेशन मिलेगी। और जैसे हमारा नोबेल प्राइज़ होता है ना, तो computer science की दुनिया में एक प्रेस्टीजियस अवार्ड होता है ट्यूरिंग अवार्ड, तो वो अवार्ड भी उनको रिसीव हुआ है। तो उनके बारे में भी हम डिटेल में थोड़ा सा जानेंगे। अब आता है एक्चुअल इंटरेस्टिंग पार्ट। तो हम स्टार्ट करेंगे HTML, CSS और JavaScript से। ये मतलब this is a kind of front end, इसको बोल सकते हैं। फ्रंट एंड डेवलपमेंट के लिए हम यूज़ करते हैं HTML, CSS and JavaScript, ठीक है। HTML में हम समझेंगे सारे टैग्स के बारे में, HTML का रोल क्या है। सबसे पहले तो HTML क्या है, फिर हम HTML के बेसिक जो बॉयलर प्लेट कोड जो बोलते हैं उसका एनाटॉमी करेंगे, ठीक है। एक एक लाइन को हम समझेंगे कि एक एक लाइन का रोल क्या होता है। उसके बाद C S S, C S S का रोल क्या है Web Development में, फिर JavaScript। ऐसे ही मतलब इन ती-, तीनों चीज़ें सीखने के बाद हम कुछ प्रोजेक्ट बना रहे होंगे, जो भी हमने सीखा उनको हम इम्प्लीमेंट कर रहे होंगे। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे, after finishing with HTML, CSS and JavaScript, हम स्टार्ट कर रहे होंगे Django से। Django is a web based Python framework जो कि बैकएंड में, बैकएंड डेवलपमेंट में काम आता है, ठीक है। इट इज़ वेरी पॉपुलर, इसके बहुत सारे फीचर्स वगैरह भी है। आपको फ्रेमवर्क अगर अभी नहीं पता है तो हम उसके बारे में भी डिटेल में जानेंगे Django पढ़ने के दौरान, ठीक है। तो I am very excited to start this series. और इतना ही नहीं, जो भी हमने सीखा उनको अगर हम इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तो फ़ायदा नहीं है कुछ। सॉफ्टवेयर की दुनिया में एक बहुत ही पॉपुलर कोट है, talk is cheap, show me the code. तो जो भी हमने सीखा उसको हम अप्लाई नहीं करेंगे कुछ डेवलप करने के लिए, कुछ बनाने के लिए, तो उसका कुछ फ़ायदा नहीं है। हम बोलते तो है नॉलेज इज पावर, बट हमारे केस में वो इतना ट्रू नहीं है। जब तक नॉलेज को आप कुछ प्रैक्टिकल एप्लीकेशन में यूज़ नहीं करोगे तब तक उसका कुछ फ़ायदा नहीं है और आप सीखोगे भी नहीं। मतलब नॉलेज तो गैदर कर लोगे तो अब जब तक वो उसको अप्लाई नहीं करोगे तो आप उसको भूल जाओगे, ठीक है। तो हम मिनिमम 3 से 4 प्रोजेक्ट बना ही लेंगे इस पूरे, अ, चीज़ें सीखने के बाद। और जब हम सीख भी रहे होंगे तब भी हम कुछ छोटी-छोटी, अ, काइंड ऑफ प्रोग्राम्स बना रहे होंगे, ठीक है। तो other than this web development या फिर programming के अलावा भी कोई टेक्निकल टॉपिक आप समझना चाहते हो तो उसका नाम आप नीचे कमेंट में लिख सकते हो। तो मैं पूरी कोशिश करूंगा दोस्तों कि आपको उस टॉपिक को बहुत ही आसान शब्दों में आपको समझा सकूं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।